Audio Jungle.
इस PDF का पासवर्ड इस वीडियो के अंत में दिया गया है तथा ये डिस्क्रिप्शन में दिए गए telegram group और WhatsApp Channel में मिलेंगी, जिसे आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके ज्वाइन कर सकते हैं। भारत में राष्ट्रवाद के उदय के कारण भारत में राष्ट्रवाद के उदय का मुख्य कारण औपनिवेशिक शासन की दमनकारी नीतियां थीं। अंग्रेजी शासन के अधीन भारतीय समाज, संस्कृति और अर्थव्यवस्था को बड़े पैमाने पर प्रभावित किया गया। इसके अलावा कुछ अन्य प्रमुख कारण थे। एक, ब्रिटिश नीतियों का विरोध। अंग्रेजों द्वारा लागू की गई नीतियों जैसे कि भूमि व्यवस्था, आर्थिक शोषण और भारतीय उद्योगों का विनाश ने भारतीय समाज में असंतोष पैदा किया। किसानों, मजदूरों और कारीगरों के साथ अन्यायपूर्ण व्यवहार के कारण जनता में आक्रोश बढ़ा। दो, पश्चिमी शिक्षा का प्रसार। अंग्रेजों द्वारा भारत में शुरू की गई पश्चिमी शिक्षा प्रणाली ने भारतीयों को स्वतंत्रता, समानता और लोकतंत्र के मूल्यों से परिचित कराया। शिक्षित भारतीय वर्ग ने अंग्रेजों की औपनिवेशिक नीतियों का विरोध करना शुरू किया और राष्ट्रवादी विचारधारा को बढ़ावा दिया। तीन, समाचार पत्रों और साहित्य का योगदान। भारतीय भाषाओं में प्रकाशित होने वाले समाचार पत्रों और साहित्य ने जागरूकता फैलाने का कार्य किया। बाल गंगाधर तिलक, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय और रविंद्रनाथ ठाकुर जैसे लेखकों और विचारकों ने भारतीय समाज में राष्ट्रवादी विचारधारा का प्रचार किया। चार, आर्थिक शोषण। ब्रिटिश आर्थिक नीतियों के कारण भारतीय उद्योगों का विनाश और कच्चे माल का अत्यधिक दोहन हुआ। भारत का वस्त्र उद्योग पूरी तरह से नष्ट हो गया, जिससे भारतीय व्यापारियों और उद्योगपतियों में आक्रोश फैला। पाँच, एक आठ पाँच सात का विद्रोह। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का पहला बड़ा प्रयास एक हज़ार आठ सौ सत्तावन के विद्रोह के रूप में सामने आया। हालांकि यह विद्रोह असफल रहा, लेकिन इसने भारतीयों के मन में स्वतंत्रता की भावना को और मजबूत किया। छह, भारतीय सामाजिक सुधार आंदोलन। राजा राममोहन राय, दयानंद सरस्वती और स्वामी विवेकानंद जैसे समाज सुधारकों ने सामाजिक सुधार आंदोलनों के माध्यम से भारतीय समाज में जागरूकता फैलाई। इन आंदोलनों ने भारतीय समाज को धार्मिक और सामाजिक बंधनों से मुक्त कराकर राष्ट्रीय एकता का मार्ग प्रशस्त किया। भारतीय राष्ट्रवाद के तीन चरण। भारतीय राष्ट्रवाद का विकास तीन प्रमुख चरणों में विभाजित किया जा सकता है। एक, प्रारंभिक चरण 1885 से 1905 नरमपंथी या उदारवादी दौर। इस चरण का नेतृत्व भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापकों और प्रारंभिक नेताओं ने किया। वे ब्रिटिश शासन के प्रति उदारवादी दृष्टिकोण रखते थे और सुधारों के माध्यम से बदलाव की मांग करते थे। प्रमुख नेता दादा भाई नौरोजी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, फिरोज शाह मेहता। मुख्य मांगे भारतीयों को उच्च पदों पर नियुक्ति, प्रशासन में सुधार और अधिक भारतीय प्रतिनिधित्व। कार्यनीति। इस चरण में नेताओं ने संवैधानिक माध्यमों से अंग्रेजी शासन से सुधारों की मांग की। उन्होंने याचिकाएं भेजी और सभाओं का आयोजन किया। इस दौरान सुराज स्वशासन की अवधारणा को भी बढ़ावा दिया गया। दो, द्वितीय चरण 1905 से 1919 उग्रवादी या नरमपंथी दौर। इस चरण में राष्ट्रवादियों ने नरमपंथी नेताओं के कार्यों से निराश होकर उग्रवाद की नीति अपनाई। बंगाल के विभाजन 1905 ने इस उग्र राष्ट्रवाद को और बढ़ावा दिया। प्रमुख नेता बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्रपाल, लाल बाल पाल।
मुख्य नारे स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, तिलक का यह नारा इस समय का प्रमुख सूत्र बन गया। कार्यनीति उग्र राष्ट्रवादियों ने बहिष्कार, स्वदेशी आंदोलन और जनांदोलनों के माध्यम से ब्रिटिश शासन का विरोध किया। उन्होंने पश्चिमी वस्त्रों और वस्तुओं का बहिष्कार किया और भारतीय उद्योगों को बढ़ावा देने का आह्वान किया। बंगाल विभाजन 1905 में लॉर्ड कर्जन द्वारा बंगाल का विभाजन किया गया, जिससे भारतीय जनता में आक्रोश फैला। इसका विरोध स्वदेशी आंदोलन और बहिष्कार आंदोलनों के माध्यम से किया गया, जिसके परिणामस्वरूप 1911 में विभाजन को रद्द किया गया। तीन तृतीय चरण 1919 से उन्नीस गांधीवादी दौर। इस चरण में महात्मा गांधी ने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का नेतृत्व किया। गांधी जी ने सत्याग्रह और अहिंसक आंदोलन की रणनीति अपनाई। प्रमुख आंदोलन असहयोग आंदोलन 1920 से 1922 गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार के खिलाफ असहयोग की घोषणा की। इस आंदोलन के तहत ब्रिटिश संस्थानों, शिक्षण संस्थानों और वस्त्रों का बहिष्कार किया गया। सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 नमक कानून के खिलाफ गांधी जी के नेतृत्व में यह आंदोलन शुरू हुआ, जिसमें दांडी मार्च, नमक यात्रा का आयोजन किया गया। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 द्वितीय विश्वयुद्ध के दौरान गांधी जी ने अंग्रेजों भारत छोड़ो का नारा दिया और ब्रिटिश शासन के खिलाफ व्यापक जनांदोलन खड़ा किया। प्रमुख नेता महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, सरदार वल्लभ भाई पटेल। मुख्य उद्देश्य पूर्ण स्वतंत्रता, पूर्ण स्वराज प्राप्त करना। गांधी जी ने अहिंसा के मार्ग पर चलते हुए भारतीयों को ब्रिटिश शासन के खिलाफ एकजुट किया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना व योगदान कांग्रेस की स्थापना 1885 स्थापना भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 को मुंबई में हुई। इसकी स्थापना अंग्रेज अधिकारी ए ओ ह्यूम ने की थी। कांग्रेस का उद्देश्य भारतीयों के लिए एक मंच प्रदान करना था, जहां वे अपनी राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक मांगों को रख सकें। प्रथम अधिवेशन कांग्रेस का पहला अधिवेशन मुंबई में हुआ, जिसमें बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया। इसमें भारतीय प्रशासन में सुधारों और भारतीयों के अधिकारों की मांग की गई। कांग्रेस का योगदान प्रारंभिक योगदान कांग्रेस ने ब्रिटिश सरकार के खिलाफ भारतीयों के अधिकारों की रक्षा के लिए शांतिपूर्ण तरीके से आवाज उठाई। नरमपंथी नेताओं ने याचिकाओं और संवैधानिक उपायों का सहारा लेकर सुधारों की मांग की। स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन बंगाल विभाजन के बाद कांग्रेस ने स्वदेशी आंदोलन और बहिष्कार आंदोलन को बढ़ावा दिया, जिसमें भारतीयों को विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार करने और स्वदेशी वस्त्रों का उपयोग करने के लिए प्रेरित किया गया। असहयोग और सविनय अवज्ञा आंदोलन महात्मा गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस ने असहयोग और सविनय अवज्ञा आंदोलनों का आयोजन किया, जिसमें लाखों भारतीयों ने भाग लिया। इन आंदोलनों ने भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष को व्यापक जनाधार दिया। पूर्ण स्वराज की मांग उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की और इसे भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष का लक्ष्य बनाया। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का आयोजन किया, जिसमें ब्रिटिश शासन को भारत से तुरंत हटने की मांग की गई। यह आंदोलन भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष का अंतिम और निर्णायक चरण साबित हुआ।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत की स्वतंत्रता की लड़ाई में अहम भूमिका निभाई। इसके नेतृत्व में भारतीय जनता ने ब्रिटिश शासन के खिलाफ लंबा संघर्ष किया और अंततः 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत स्वतंत्र हुआ।
सांप्रदायिक पंचाट, कम्युनल अवार्ड 16 अगस्त 1932 को ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनल्ड द्वारा घोषित किया गया था। इसका उद्देश्य भारत में विभिन्न समुदायों को राजनीतिक प्रतिनिधित्व देना था। इसमें दलितों, अछूतों के लिए अलग निर्वाचक मंडल का प्रावधान किया गया था, जिससे महात्मा गांधी ने कड़ा विरोध किया क्योंकि यह भारतीय समाज को विभाजित करने वाला था। गांधी जी ने इसके विरोध में पुणे की यरवदा जेल में अनशन किया, जिसके परिणामस्वरूप पूना समझौता हुआ। इस समझौते के तहत दलितों के लिए अलग निर्वाचक मंडल समाप्त हुआ और आरक्षित सीटों की व्यवस्था की गई। अगस्त प्रस्ताव 8 अगस्त 1940 को ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में बढ़ते स्वतंत्रता आंदोलन को शांत करने के लिए पेश किया गया था। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भारतीयों का समर्थन प्राप्त करने के उद्देश्य से वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो ने यह प्रस्ताव प्रस्तुत किया। इस प्रस्ताव के तहत ब्रिटिश सरकार ने यह माना कि भारतीयों को स्वशासन का अधिकार मिलना चाहिए और भविष्य में भारत का संविधान भारतीयों द्वारा ही बनाया जाएगा। अगस्त प्रस्ताव में कांग्रेस और मुस्लिम लीग जैसी पार्टियों को एक कार्यकारी परिषद में शामिल करने का सुझाव दिया गया था। हालांकि इस प्रस्ताव को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने खारिज कर दिया। कांग्रेस का मानना था कि यह प्रस्ताव स्वतंत्रता की दिशा में बहुत धीमा और अपर्याप्त था, जबकि मुस्लिम लीग का मानना था कि इसमें मुस्लिमों के हितों को उचित महत्व नहीं दिया गया। अगस्त प्रस्ताव ने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में महत्वपूर्ण मोड़ की भूमिका निभाई। भारत शासन अधिनियम एक नौ तीन पाँच ब्रिटिश भारत के इतिहास में एक महत्वपूर्ण संवैधानिक दस्तावेज था, जिसे 1935 में ब्रिटिश संसद ने पारित किया। यह अधिनियम भारत के प्रशासनिक ढांचे को पुनर्गठित करने और अधिक स्वायत्तता प्रदान करने के उद्देश्य से लाया गया था। इस अधिनियम के प्रमुख प्रावधानों में प्रांतीय स्वायत्तता शामिल थी, जिसके तहत भारतीय प्रांतों को अधिक स्वायत्तता दी गई और मंत्रियों को जिम्मेदार ठहराया गया। इसके अलावा संघीय व्यवस्था का भी प्रावधान था, जिसमें ब्रिटिश भारत और देशी रियासतों को मिलाकर एक संघ बनाने का प्रस्ताव रखा गया, हालांकि यह संघ कभी लागू नहीं हो पाया। अधिनियम ने समान मतदान अधिकार का भी विस्तार किया और केंद्र में द्विसदनीय विधायिका का प्रावधान किया। हालांकि भारतीय नेताओं ने इसे अस्वीकार किया क्योंकि यह पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को पूरा नहीं करता था, फिर भी इसने भारतीय संविधान के लिए एक आधार प्रदान किया।